बच्चों, हम कक्षा 11 की हिंदी पढ़ रहे हैं। हमारी पाठ्य पुस्तक का नाम है वितान और वितान के अंतर्गत हम अध्याय चार का अध्ययन कर रहे हैं, जिसका नाम है भारतीय कलाएँ। हम भारतीय कलाओं के बारे में जान चुके हैं। भारत भारत में जितनी भी कलाएँ हैं वो सब उत्सव और पर्वों के साथ में जुड़ी हुई है, ये भी हम जान चुके हैं। जैसे संगीत कला है, गायन कला है, नृत्य कला है, इसके अलावा मूर्ति कला है। भारत में बहुत सारी कलाएँ हैं, उन कलाओं के बारे में हम जान चुके हैं। आज हम चित्रकला के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे। तो देखो बच्चों, सर्वप्रथम आज हम चित्रकला के बारे में पढ़ेंगे। चित्रों को, अपने भावों को चित्रों के माध्यम से उकेरना, यानी आदिकाल से ही हमारे यहाँ भारत हमारा वैदिक भारत है और आदिकाल से ही हमारे यहाँ चित्र बनाने की परंपरा चली आ रही है। आदि मानव जो था उसके पास रंग नहीं थे, फिर भी वो तरह तरह के जो जितनी भी प्रकृति में उपस्थित चीज़ें थी उनसे वो चित्र उकेरा करता था और उनमें रंग भरा करता था। जैसे अजंता और अलोरा की गुफाएँ हैं, ये औरंगाबाद में स्थित है। इसके अलावा और बहुत सारी गुफाओं के अंदर आदि मानव के द्वारा तरह तरह के चित्र बनाए गए हैं। महाभारत कालीन चित्र बनाए गए हैं, रामायण कालीन चित्र बनाए गए हैं। तो चित्रकला है जो एक बहुत ही मतलब प्रसिद्ध और बहुत पुरानी कला है। चित्रकला प्राचीन काल से ही हमारे जीवन का अभिन्न अंग रहा है। जब हमारे पास भाषा नहीं थी तब भी चित्रकारी थी। देखो बच्चों, आदि मानव था जो बोलना नहीं जानता था, संकेतों से, इशारों से इस तरह बातें करता था। धीरे धीरे उसके बाद भाषा आई, लेकिन भाषा से पहले वो चित्रकारिता के माध्यम से, यानी चित्र बना करके उसके माध्यम से भी वो बातचीत किया करता था। यानी चित्रकला इतनी प्राचीन कला है, ये हमारे जीवन का बहुत अभिन्न अंग रहा है, यानी हमारे जीवन का बहुत अभिन्न हिस्सा रहा है। और जब हमारे पास भाषा नहीं थी, जब हम एक दूसरे से बोल के संवाद नहीं कर सकते थे, तब भी हमारे पास चित्रकारी थी। और यही अभिव्यक्ति का एक माध्यम था, यानी चित्रकारी थी जो अभिव्यक्ति का माध्यम था। चित्र के माध्यम से एक दूसरे से बातचीत किया करते थे। प्राग ऐतिहासिक समय में अपने वातावरण, रहन सहन, भावों और विचारों को मनुष्य ने चित्रों के माध्यम से ही व्यक्त किया है। प्राग ऐतिहासिक काल था, आदिकाल से पहले का जो काल था प्रागैतिहासिक काल, उस काल में अपने वातावरण, यानी उस वक्त का वातावरण कैसा था, परिवेश कैसा था, रहन सहन कैसा था, लोगों के मन में किस तरीके के भाव आते थे और कौन कौन से विचार आते थे, उन सबको मनुष्य ने यानी मानव ने चित्रों के माध्यम से ही व्यक्त किया है, क्योंकि उन्हें लिखना पढ़ना आता नहीं था। संकेतों के द्वारा वो एक दूसरे से बातचीत करते थे, उन्हीं संकेतों को चित्रों के माध्यम से उन्होंने अभिव्यक्त किया है। उन्होंने गुफाओं की यानी पहाड़ों की जो चट्टानें हैं उनके ऊपर चित्रों को उकेरा है। सबसे प्राचीन चित्रों के नमूने शैल चित्रों को ही माना जाता है। शैल चित्र मतलब क्या होते हैं? पत्थर पर बने हुए चित्र, यानी जो चट्टानों के ऊपर जो चित्र बने हुए होते हैं उन्हें शैल चित्र कहा जाता है। सबसे प्राचीन चित्रों के जो नमूने हैं वो शैल चित्रों को माना जाता है। ये चट्टानों पर प्राकृतिक रंगों से बने हुए चित्र हैं। बच्चों, उस वक्त कोई ऑयल कलर नहीं होते थे, कोई पेस्टल कलर नहीं होते थे, कोई वाटर कलर नहीं होते थे, ये कोई कलर नहीं होते थे। प्रकृति में जो चीज़ें मिलती थी, यानी जैसे कोयला मिला है तो काला रंग बनाते थे, फूलों से जो रंग ले लेकर के उन्हीं रंगों से ये क्या करते थे, चित्र बनाते थे चट्टानों पर। चट्टानों पर यानी कि जो पहाड़ के पत्थर होते हैं उन पर चट, मतलब चित्र बनाया करते थे। ये गुफाओं में मिलते हैं।
मध्य प्रदेश में भीमबेटका की गुफाएँ शैल चित्रों के लिए जानी जाती है। बच्चों, ये प्रश्न जनरल नॉलेज का भी है, सामान्य ज्ञान का प्रश्न है ये कि मध्य प्रदेश में भीमबेटका की गुफाएँ यानी शैल चित्रों के लिए कौन सी भारत का कौन सा राज्य है जिसमें शैल चित्र मिलते हैं? तो मध्य प्रदेश में भीमबेटका एक जगह है, वहाँ की गुफाएं हैं, वहाँ पर बहुत सारे शैल चित्र यानी चट्टानों के ऊपर आदि मानव के द्वारा बनाए गए चित्र प्राप्त होते हैं। इन चित्रों में क्या है देखो बच्चों, इन चित्रों में जीवन की रोजमर्रा की गतिविधियां, शिकार, नृत्य, संगीत, जानवर, युद्ध, साज सज्जा सभी कुछ दिखाई पड़ता है। यानी उस समय के जो व्यक्ति थे, उस समय का जो मनुष्य था, उसने क्या किया, अपनी जो चीजें थी वो लिख के व्यक्त नहीं कर सकता था, तो उसने क्या किया, उन शैल के ऊपर, उन चट्टानों के ऊपर जो उसकी रोजमर्रा की गतिविधियां थी, जो उसकी दैनिक दिनचर्या थी, उसको किस पे व्यक्त कर दिया, उन पत्थरों पर यानी उन चट्टानों पर कि वो किस तरह शिकार करता था, कौन से नृत्य करता था, कौन सा संगीत वो गाता था, किस तरीके के जानवर हुआ करते थे, किन किन के बीच में युद्ध हुआ करता था, कैसे साज सज्जा हुआ करती थी, ये सभी कुछ उन चित्रों में दिखाई पड़ता है। गुफाओं में कला सृजन की अति प्राचीन परंपरा रही है। सृजन का मतलब निर्माण करना, यानी गुफाओं में कला सृजन, कला आर्ट जो आप जानते हो, यानी चित्रकला, कोई सी भी कला हो उसका यानी जो निर्माण है वो अति प्राचीन परंपरा रही है। प्राचीन काल में जब लोग मानव के पास घर नहीं था रहने को तो गुफाओं में ही रहा करता था, जंगलों में गुफाओं में रहता था, जहाँ रहेगा वहीं वो काम करेगा। तो प्राचीन काल में क्या था, गुफाओं में कला सृजन का यानी चित्रकला का निर्माण अति प्राचीन परंपरा से ही चलता आ रहा है। एलोरा और अजंता की गुफाएँ कलाकृतियों के लिए विख्यात है। एलोरा और अजंता की गुफाएँ कहाँ हैं? औरंगाबाद में, महाराष्ट्र में। और यहाँ की जैसे भीमबेटका की शैल चित्र के लिए प्रसिद्ध है, उसी प्रकार एलोरा अजंता की गुफाएँ कलाकृतियों के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। यहाँ पर तरह तरह की कलाकृतियाँ बनाई हुई है। चौथी से छठी शताब्दी के बीच गुप्त साम्राज्य कलाओं के लिए स्वर्ण युग कहलाता था। अपन ने पढ़ा था जो गुप्त काल था वो क्या था, कलाओं का स्वर्ण काल था। उस काल में सब कलाओं का विकास हुआ, गायन कला, नृत्य कला। जो समुद्रगुप्त था वो खुद वीणा वादन में, जो समुद्रगुप्त जो राजा था वो वीणा वादन में बहुत ही मतलब माहिर था और बहुत अच्छी वीणा बजाया करता था। उसके काल में संगीत कला में बहुत ही विकास हुआ था। तो चौथी से लेकर के छठी सदी तक के बीच में गुप्त साम्राज्य क्या हुआ, कलाओं के लिए स्वर्ण युग कहलाया। ये भी एक प्रश्न बनता है बच्चों कि कलाओं का स्वर्ण युग कौन सा था? चौथी से छठी शताब्दी के बीच जो स्वर्ण गुप्त साम्राज्य आया वो कलाओं के लिए स्वर्ण युग कहलाया। अजंता की गुफाएँ उन्हीं दिनों खोदी गई, उनकी दीवारों पर चित्र बनाए गए। बाघ और बादामी की गुफाएँ भी इसी जमाने की है। यानी अजंता और अलोरा की जो गुफाएं हैं वो कब की है? वो गुप्त साम्राज्य के काल की है। कब की है? चौथी से छठी शताब्दी की है। ये उन्हीं दिनों ये गुफाएं खोद करके इन पर चित्र बनाए गए। और बाघ और बादामी की गुफाएं भी, ये भी क्या है, ये उसी समय की है, गुप्त साम्राज्य के यानी गुप्त काल के समय की है।
अजंता की गुफाओं के चित्र इतने आकर्षक हैं कि वे आज तक के कलाकारों पर गहरा असर डालते हैं। यानी अजंता में जो चित्र बनाए गए हैं, जो कलाकृतियाँ अजंता की गुफाओं में बनाई गई है, वो मतलब इतनी सुंदर कलाकृतियाँ हैं और इतनी आकर्षक हैं कि वो आज भी जो कलाकार, आज जो कलाकार है तरह तरह की चित्रकृतियाँ बनाते हैं। यानी कोई आजकल कहते हैं ना, ये मॉडर्न आर्ट बनाया है, ये बनाया है, यानी लैंडस्केप वगैरह बनाते हैं, जिसको अपन कहते हैं प्राकृतिक दृश्य वगैरह बनाते हैं। फिर भी अजंता की गुफाओं के जो चित्र है वो आज के कलाकारों के मन पे, जबकि आज के कलाकारों के पास तो तरह तरह के रंग हैं, वो किसी भी रंग को कैसे भी बना सकते हैं, इतने आकर्षक है कि वे आज तक के कलाकारों पर गहरा असर डालते हैं। ऐसा मानना है कि अजंता के दीवारों पर बने चित्रों को बौद्ध भिक्षुओं ने बनाया था। ऐसा माना जाता है अजंता की दीवारों पर जो चित्र बने हुए हैं, अजंता की गुफाओं की दीवारों पर, उनको बौद्ध भिक्षुओं ने बनाया है। उस वक्त क्या था, गुप्त साम्राज्य था और गुप्त काल था और बौद्ध भिक्षुओं का उन दिनों बहुत ही प्रचलन था, मतलब बहुत अधिक मात्रा में बौद्ध धर्म चल रहा था, तो हो सकता हो इन चित्रों को बौद्ध भिक्षुओं ने बनाया हो। सातवीं आठवीं शताब्दी में चट्टानों को काटकर एलोरा की गुफाएं तैयार की गई। देखो बच्चों, अजंता की गुफाएं पहले बनी जिनके ऊपर कलाकृतियां बनाई गई, जिन्हें बौद्ध भिक्षुओं ने बनाया, लेकिन सातवीं और आठवीं शताब्दी में चट्टानों को काट करके इनके लिए तो गुफाएं खोदी गई एलोरा के लिए तो, लेकिन अजंता की उसके लिए अजंता के लिए तो क्या क्या गुफा को खोदा गया, लेकिन एलोरा की गुफाएं क्या है, चट्टानों को काट करते हैं तैयार की गई। इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इन्हीं के बीच कैलाश का बहुत विशाल मंदिर है। मतलब जो एलोरा की गुफाएं हैं उनके अंदर जो चित्रकारी की गई वो बहुत ही आकर्षक है, साथ ही उसके बीच में कैलाश का एक बहुत बड़ा मंदिर है। इस मानुषी कला सृजन को देखकर आश्चर्य होता है उन दिनों मनुष्य ने इसकी कल्पना कैसे की होगी। मतलब जो मंदिर बनाया गया है कैलाश का, जो कलाकृति बनाई गई है कैलाश की, वो मतलब इतनी अद्भुत है कि उस मानुषी कला सृजन को देख करके यह आश्चर्य होता है कि उन दिनों भी मनुष्य का दिमाग इतनी तेज चलता था। यानी हम तो अब कहते हैं कि बच्चे कंप्यूटराइज अब हो रहे हैं, बच्चों का दिमाग बहुत तेज चलता है, लेकिन उन दिनों की जो मानुषी कला है उसके सृजन को देखकर इतना आश्चर्य होता है कि उन दिनों भी मनुष्य ने इसकी कल्पना कैसे की होगी, फिर उस कल्पना को साकार करने के लिए कितना परिश्रम किया होगा। आज हमारे पास सारी सुख सुविधाएं, सारे साधन हैं, लेकिन उस वक्त तो कुछ भी नहीं था। वो कैलाश का मंदिर जो कि एलोरा की गुफाओं में बना हुआ है, उसकी कैसे तो मनुष्य ने कल्पना की होगी और कैसे उस कलाकृति को तैयार किया होगा। लगभग इसी समय निर्मित एलिफेंटा की गुफाएं भी मिलती हैं या त्रिमूर्ति की जबरदस्त मूर्ति है। यानी एलिफेंटा की गुफाएं जो एलोरा की गुफाओं के साथ की है, जैसे उसमें कैलाश का जो कैलाश की जो मूर्ति है, उसी प्रकार एलिफेंटा की गुफाओं में भी क्या है, त्रिमूर्ति की एक जबरदस्त मूर्ति है। यानी इन उस समय शंकर का एक विशेष जोर था, जो शंकर भगवान जिसको हम कहते हैं, उनके जो लिंग बनाने का एक विशेष जोर था, जिसमें कैलाश का मंदिर है और एलोरा में कैलाश का मंदिर है और एलिफेंटा की गुफाओं में त्रिमूर्ति की एक जबरदस्त यानी बहुत अच्छी मूर्ति बनाई गई है।
दक्षिण भारत के महाबलीपुरम की विशाल मूर्ति कला और तंजोर की चित्रकला कला कौशल के अद्भुत उदाहरण है। बच्चों, दक्षिण भारत में आप जब कभी जाओगे तो वहाँ के मंदिरों को आप देखोगे तो उनके वहाँ के मंदिर तो भव्य हैं ही, गोपुरम के साथ वो मंदिर बने हुए हैं। साथ ही उन मंदिरों पर जो चित्रकारी की गई है वो बहुत ही अद्भुत है। उस समय के जो मतलब छठी सातवीं शताब्दी से लेकर के और ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी तक के जो राजा महाराजा थे उन्होंने बहुत सुंदर सुंदर मंदिर बनवाए और उन पर चित्रकारी की। उसी प्रकार दक्षिण भारत में महाबलीपुरम एक जगह है, वहाँ महाबलीपुरम की विशाल मूर्ति कला यानी महाबलीपुरम की बहुत बड़ी, महाबली की बहुत बड़ी मूर्ति है और साथ ही तंजोर वहाँ एक जगह है और तंजोर की जो चित्रकला है वो कला कौशल के बहुत ही अद्भुत नमूने हैं। हम जिसे लघु चित्र के नाम से जानते हैं वे दो प्रकार के हैं। देखो, हम लघु चित्र जानते हैं कि लघु चित्र कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के। एक स्थायी जो कपड़ों, किताबों, लकड़ी या कागज पर किया जाता है। लघु चित्र जो छोटे छोटे चित्र बनाए जाते हैं जो स्थायी हो जाते हैं, जैसे कपड़ों पे किसी चीज़ को प्रिंट कर दिया, कपड़ों पे कोई चित्रकारी कर दी तो स्थायी हो जाती है। किताब में कोई चित्र छाप दिया, लकड़ी पर कोई चित्र बना दिया या कागज़ पर कोई चित्र बना दिया। इनमें आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ की कलमकारी, जो लघु चित्रों में मैं बता रही हूँ आपको, जो स्थायी होते हैं, जो कपड़ों, किताबों, लकड़ी या कागज पर किया जाता है, इनमें आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ की कलमकारी, पंजाब की फुलकारी, पंजाब की क्या है फुलकारी जो कि कपड़ों के ऊपर की जाती है फुलकारी, महाराष्ट्र की वर्ली इत्यादि बहुत प्रसिद्ध रहे हैं। यानी लघु चित्रों में कौन कौन सी मतलब जो चित्रकारी है वो प्रसिद्ध है। एक स्थायी है जो कपड़ों, किताबों, लकड़ी या कागज पर बनती है, इनमें आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ की तो है कलमकारी, पंजाब की है फुलकारी और महाराष्ट्र की वर्ली। इनमें प्रयोग होने वाली सभी सामग्री प्राकृतिक ही होती है, यानी कि लघु चित्रों में जितनी भी सामग्री प्रयुक्त हुई है वो सभी प्राकृतिक है, उन्हें कृत्रिम रूप से नहीं बनाया गया है। इन चित्रों की विशेषता है कि इनकी विभिन्न प्रकार की शैलियाँ वनों गांवों के लोग अपनी अपनी पारंपरिक शैलियों में चित्रकारी करते हैं। यानी लघु चित्रों की क्या विशेषता है, एक तो ये प्राकृतिक रंगों से बनती है, दूसरा क्या है इन चित्रों की मुख्य विशेषता क्या है, इसमें विभिन्न प्रकार की जो शैलियाँ हैं वो शैलियाँ कहाँ से आई है, वो कोई मॉडर्न आर्ट नहीं है, कोई आधुनिक आर्ट नहीं है, वो क्या है वन और गाँव के लोग, यानी जो अपने जंगल की जंगलों में तरह तरह के जो प्राकृतिक सीन दिखाई देते हैं, अपने गांव के लोग अपनी अपनी प्रारंभिक पारंपरिक शैलियाँ, पारंपरिक शैलियाँ यानी उनके उत्साह उपार, जैसे ढोल बजाते हुए पंजाब में आपने देखा है वो फेंटा बांध करके सिर पे और ढोल बजाते हुए व्यक्ति की मतलब जो चित्रकारी होती है वो बहुत सारे कपड़ों के ऊपर भी मिलती है, बुक्स में भी मिलती है, किताबों में भी मिल जाती है और तरह तरह की दीवारों पर भी मिल जाती है। तो ये लोग क्या करते हैं, अपने वनों गाँवों की अपनी पारंपरिक शैलियों में चित्रकारी करते हैं। जैसे Rajasthan के चित्तौड़गढ़ में कलाकार लकड़ी के मंदिरों पर चित्रकारी करते थे। Rajasthan में क्या है, Rajasthan का जो चित्तौड़गढ़ है वहाँ पर क्या है, कलाकार लकड़ी के मंदिर बनाते थे, लकड़ी का मंदिर बना करके उसके ऊपर चित्रकारी करते हैं। इसे किवाड़ पेंटिंग भी कहते हैं। किवाड़ पेंटिंग किसे कहते हैं, लकड़ी पर बने जो चित्र होते हैं उन्हें किवाड़ पेंटिंग कहा जाता है। इस चित्रकारी में चित्र के माध्यम से सांस्कृतिक और ऐतिहासिक कथाओं को अभिव्यक्त किया जाता है। जो किवाड़ पेंटिंग है जो चित्तौड़गढ़ के कलाकार करते हैं Rajasthan में लकड़ी के ऊपर, इन चित्रकारी में जो चित्र दिखाए जाते हैं उनके अंतर्गत सांस्कृतिक यानी जो चित्र बनाए गए हैं वो हमारी सांस्कृतिक और ऐतिहासिक कथाओं को अभिव्यक्त करते हैं। राजा महाराजाओं के चित्र बनाते हैं, यानी हमारी जो सांस्कृतिक परंपराएं हैं उनके चित्र उन पर बनाए जाते हैं।
उड़ीसा की पटचित्र कथा में कवि जयदेव के गीत गोविंद को भी उखाड़ा गया है। देखो बच्चों, जयदेव एक बहुत बड़े कवि थे और उन्होंने राधा कृष्ण के ऊपर, यानी वो राधा के बहुत बड़े भक्त थे और राधे को राधा को पहले मानते थे, राधा और कृष्ण के ऊपर उन्होंने गीत गोविंद लिखा था। तो उड़ीसा की जो पटचित्र कथा, जो उड़ीसा में ज़्यादा करके जिसके ऊपर चित्र बनाए जाते हैं, वो जयदेव के गीत गोविंद, यानी जयदेव के गीत गोविंद के रूप में उकेरे गए हैं। इसे कागज या पत्तों पर गहरे लाल, काले, नीले रंगों से उकेरते हैं। यानी जयदेव एक बहुत बड़े कवि थे, उन्होंने गीत गोविंद लिखा था। गीत गोविंद में राधा और कृष्ण की जो प्रतिमा बनाई गई थी, मतलब उनकी जो मूर्ति समझ लो या उनकी जो चित्रकारी है, उसको क्या है, पटचित्र कथा के रूप में मतलब बनाया गया और इसे कागज या पत्तों पर, किस पे बनाया गया, कागज या पत्तों पर या तो गहरे लाल, काले, नीले रंगों से इसको बनाया गया। देखने की बात यह है कि गीत गोविंद के पदों को नर्तक ओडिसी नृत्य के माध्यम से भी अभिव्यक्त करते हैं। जयदेव थे, उन्होंने गीत गोविंद लिखा था। गीत गोविंद एक बहुत बड़ा पद्य का माध्यम है, यानी कि एक कविता के रूप में गीत गोविंद है। उसको पत्तों और कागजों पर तो उकेरा गया राधा कृष्ण को, उसके साथ ही गीत गोविंद के जो पद है उनको नर्तक यानी जो नृत्य करने वाले लोग हैं वो ओडिसी नृत्य के माध्यम से भी अभिव्यक्त करते हैं। यानी गीत गोविंद के जितने भी पद हैं जयदेव के द्वारा जो लिखे गए हैं राधा कृष्ण के ऊपर, उनको ओडिसी जो नृत्य है, नर्तक है, वो ओडिसी नृत्य के माध्यम से अभिव्यक्त करते हैं। सभी कलाएं एक दूसरे से जुड़ी हुई है, यानी यहाँ चित्रकला गायन कला से, नृत्य कला से जुड़ी हुई है। मिथिला की चित्रकारी में मधुबनी चित्रकला भी बहुत प्रसिद्ध है। मिथिला यानी ये बिहार का हिस्सा आ गया, अपन ने उड़ीसा पढ़ा, Rajasthan पढ़ा, आंध्र प्रदेश पढ़ा, छत्तीसगढ़ पढ़ा, अब हम देख रहे हैं मिथिला यानी बिहार। मिथिला की चित्रकारी में मधुबनी चित्रकला, बिहार की मधुबनी चित्रकला बहुत प्रसिद्ध है। आज भी कलाकार अपनी इस कला को जिंदा रखे हुए हैं। मधुबनी के जितने भी कलाकार हैं वो अपनी इस चित्रकला को जिंदा रखे हुए हैं। आज के राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी इन लघु लोक कलाओं की बहुत मांग है। बच्चों, पहले आपको शायद ध्यान नहीं है, हमारे यहाँ Rajasthan में अपना मेला करके एक बहुत बड़ा कोई एक उत्सव किया जाता था, उसके अंतर्गत तरह तरह की चित्रकलाएं, तरह तरह की नृत्य कलाएं, गायन कलाएं, इनको प्रदर्शित किया जाता था। तो आज के राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में आप देखते हो ना, मतलब अंतर्राष्ट्रीय यानी इंटरनेशनल लेवल पे भी कलाकार बाहर जाते हैं, अपनी चित्रकलाओं की प्रदर्शनी लगाते हैं, इसके साथ ही अपनी नृत्य कला को प्रदर्शित करते हैं, अपनी गायन कला को प्रदर्शित करते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय बाजार में लघु लोक कलाओं की बहुत मांग है। जैसे हमारे यहाँ से Rajasthan से जो कालबेलिया नृत्य प्रस्तुत करती हैं, गुलाबो है जो, तो ये क्या है, ये नृत्य कला के रूप में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारे यहाँ के नृत्य की बहुत मांग है, यानी कि यहाँ के नृत्य को लोग बहुत प्रसिद्ध पसंद करते हैं। अस्थायी कलाओं में वो तो थी स्थायी कलाएं, अब अस्थायी कलाओं में कोभर, ऐपन, अल्पना, रंगोली जैसी कलाएं काफ़ी प्रचलित है। देखो बच्चों, स्थायी चित्रकला क्या होती है? जो कोई बन गई है एक बार, मतलब कि कोई चित्र एक बार बना दिया गया तो वो फिक्स हो जाता है, भाई बन गया। लेकिन अस्थायी कलाओं में क्या होता है, मान लो हमने रंगोली बनाई, रंगोली आप सभी जानते हो ना, वो मतलब तरह तरह के रंग होते हैं, उनसे हाथ से पकड़ पकड़ के ऐसे ऐसे चित्र बना देते हैं ज़मीन के ऊपर बनाते हैं ना, फिर हम उसको कुछ समय बाद वो मतलब मिट भी सकते हैं, यानी ख़त्म भी हो सकते हैं। तो ये कहलाते हैं अस्थायी कला। तो अस्थायी कलाओं में कोभार, ऐपन, अल्पना। अल्पना जो गाँवों में क, मतलब कि जो लिक्विड कलर से बनाई जाती है, जो पतले कलरों से बनाई जाती है, गीले कलरों से, उसे अल्पना कहते हैं। रंगोली जो कि सूखे कलर से बनाई जाती है, कल काफ़ी प्रसिद्ध है। इन कलाओं का संबंध शादी, त्यौहार, उत्सवों से है। इन्हें क्षेत्रीय भाषाओं में अलग अलग नाम से जाना जाता है। चीज़ एक ही है, ये चीज़ एक ही है, लेकिन इसको नाम अलग अलग दे दिए गए हैं, अलग अलग स्थानों पर इनको अलग अलग नाम दिए गए हैं। ये अस्थायी कला होती है, कोबर, ऐपन, अल्पना, रंगोली, और ये शादी त्योहारों और उत्सवों से जुड़ी रहती है। जब कोई फंक्शन होता है, जब कोई शादी होती है, जब कोई उत्सव होता है तो रंगोली, अल्पना वगैरह बनाई जाती है। वास्तव में उत्तराखंड में जिसे ऐपन कहते हैं उसे ही Rajasthan में मंडवा, गुजरात में सतिया और महाराष्ट्र में रंगोली, बिहार में अरिपन, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में चौक पूर्णा और दक्षिण भारत में कोलन के नाम से जाना जाता है। अब देखो वही चीज़ है, एक ही चीज़ है, चाहे उसको रंगोली कह लो, चाहे उसको अल्पना कह लो, चाहे उसे ऐपन कह लो, चाहे उसे मंडवा कह लो। Rajasthan में मंडवा मांडना जिसको अपन कहते हैं ना, वो जमीन पे लाल और सफ़ेद गेरू से जो मांडते हैं, गेरू देखिए एक लाल पत्थर से आता है, उसको पानी में जब घोल लेते हैं और फिर उसमें ब्रश से या किसी चीज़ से उसके ज़मीन के ऊपर जो मांडना मांडते हैं उसे मंडवा कहते हैं। और गुजरात में उसको सतिया कहते हैं, उत्तराखंड में ऐपन, महाराष्ट्र में उसे रंगोली कहते हैं और हमारे यहाँ भी हम लोग उसको आजकल रंगोली बोलने लगे हैं। बिहार में अरिपन, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में चौक पूर्णा। चौक पूर्णे का मतलब क्या होता है, मतलब जिस तरह से चार पाए बना करके और उसके ऊपर चित्रकारी करना, वो चौक पूर्णा कहलाता है। और हमारे उत्तर भारत की तरफ भी, जैसे उत्तर प्रदेश में, Rajasthan में भी चौक पूर्णा कहा जाता है इसे, दक्षिण भारत में इसे कोलम के नाम से जाना जाता है। ये सभी किसी विशेष मांगलिक अवसरों पर बनाए जाते हैं। जैसे बच्चों ये चौक पूर्णा जो शब्द है ना, ये उत्तर प्रदेश में कहा जाता है। लेकिन क्या है, हमारा भारत क्या है, विविधताओं में एकता लिए हुए हैं। जैसे मान लो उत्तर प्रदेश की कोई लड़की यदि विवाह करके Rajasthan में आती है तो वो क्या है, एकदम अपने संस्कार, अपने मायके के संस्कार छोड़ नहीं सकती। तो वो सारे शब्द जब वो यहाँ दूसरे स्टेट में लेके आती है तो क्या है, ये आपस में सारे शब्द मिल जाते हैं, यानी कि वो रंगोली को या मांडवा को चौक पूर्णा भी कह देती है। तो ये सारे शब्द एक ही हैं और एक दूसरे से मिले हुए हैं, चीज़ एक ही है। ये सभी किसी विशेष मांगलिक अवसरों पर ये सारी चीज़ें बनाई जाती है, जिसे हम ऐपण, मंडवा, सतिया या चौक पूर्णा कहते हैं। तो कलाओं का यह अद्भुत संसार हमारी संस्कृति की पहचान है। कलाओं का ये जो अद्भुत संस्कार है ये हमारे केवल भारत में मिलता है, पूरे विश्व में से। तो यह केवल अद्भुत संसार हमारी संस्कृति की पहचान है। पर हम यह भी जानते हैं कि हिंदुस्तानी कला जितनी हिंदुस्तान में दिखाई पड़ती है उससे कहीं अधिक उसके बाहर भी है। देखो बच्चों, आज जो हिंदुस्तानी कला हिंदुस्तान में दिखाई देती है वही हिंदुस्तानी कला आजकल विदेशों में भी दिखाई दे रही है। हमारा भारत पहले अखंड भारत था, जो अफगानिस्तान के आगे से लेकर के श्रीलंका के जावा, सुमात्रा, मंगोलिया तक फैला हुआ था। तो यहाँ भी हमारी संस्कृति दिखाई देती है।
ये ध्यान देने की बात है, यहाँ की कला अन्य देशों में किस प्रकार विकसित और सुरक्षित है। यानी कि ये बहुत बड़ी बात है कि हमारे देश की कला, हमारे वैदिक भारत की जो कला है वो विदेशों में किस प्रकार सुरक्षित है। वास्तव में हिंदुस्तान के अंदर की ही हिंदुस्तानी कला को जानना उसकी आधी ही कहानी जानने के बराबर है। बच्चों, यदि हम एक तीज त्यौहार को आप बैठ करके अपने जो आपकी दादी हैं, आपकी मम्मी हैं, उनसे अगर आप जानो तो साल भर के जो तीज त्यौहार होते हैं भारत में, अगर आप उनकी एक लिस्ट बनाने लग जाओ तो आप बनाते बनाते थक जाओगे। हमारे यहाँ इतने पर्व और उत्सव मनाए जाते हैं यदि हम उन्हें ढंग से और तरीके से मनाएं तो। तो हिंदुस्तान के अंदर की जो हिंदुस्तानी कला है उसको जानेंगे हम तो वो आधी ही कहानी जानने के बराबर होगी। यानी हमारे अंदर इतनी सारी कलाएँ हैं हमारे हिंदुस्तान में, और फिर वो कलाएँ क्या है हिंदुस्तान से बाहर चली गई। हिंदुस्तान के अंदर तो केवल आधी ही है और उससे आधी बाहर विदेशों में है, और उसे पूरी तौर पर समझने के लिए हमें बौद्ध धर्म के साथ साथ मध्य एशिया, चीन और जापान तक जाना चाहिए। तिब्बत और बर्मा और शाम में फैलकर नए रूप धारण करते हुए, फुटकर नए सौंदर्य पेश करते हुए हमें इसे देखना चाहिए। देखो बच्चों, जैन धर्म है, बौद्ध धर्म है, ये सारे हमारे भारत से निकले हैं, और जो बौद्ध धर्म है वो इधर से नीचे की तरफ श्रीलंका में चला गया, ऊपर जापान, चीन होता हुआ, और ये मतलब बौद्ध धर्म है जो मध्य एशिया, चीन और जापान तक चला गया। साथ ही तिब्बत जो पूरा है वो बौद्ध धर्म से भरा हुआ है। जबकि बौद्ध धर्म कहाँ से निकला? भारत से निकला। कहाँ से निकला? भारत से। यदि हम हिंदुस्तान की कलाओं की कहानी हिंदुस्तान के अंदर बैठ करके जानेंगे तो हम आधी ही जान पाएंगे। हमें पूरी कहानी समझने के लिए बौद्ध धर्म के साथ साथ मध्य एशिया, चीन और जापान तक जाना चाहिए। तिब्बत और बर्मा और श्याम में फैलकर नए रूप धारण करते हुए, फुटकर नए सौंदर्य पेश करते हुए हमें इसे देखना चाहिए। यानी हमारे आसपास के जितने भी पड़ोसी देश हैं और हमारे से जो थोड़ा ही दूरी पर जो देश है उनके अंदर भी हमें अपनी सभ्यता और हमारी संस्कृति को देखना चाहिए। हमें कंबोडिया और जावा में इसके शानदार बेमिसाल कारनामों को देखना चाहिए। श्रीलंका के आसपास में बच्चों कंबोडिया और जावा, यहाँ देखो बहुत सारे मतलब भारतीय शैली के मंदिर बने हुए हैं, यानी कि जो हिंदुस्तानी शैली है उसके बहुत सारे शिव के मंदिर यहाँ बने हुए हैं। यह सच है कि भारतीय कलाओं का विस्तार विश्व के भूभागों में भी हुआ है, लेकिन उन कलाकृतियों के सृजन में क्षेत्रीय विशेषताएं हैं। देखो ये बहुत सच है कि भारतीय कलाकारों का जो विकास है वो विश्व के अन्य भूभागों में भी हुआ है, यानी विश्व के अन्य देशों में भी हुआ है, लेकिन उन कलाकृतियों के सृजन में जहाँ जैसे कंबोडिया है, जावा है, श्रीलंका है, सुमात्रा है, इसके अलावा ऊपर से इधर जापान है, चीन है, जहाँ बौद्ध धर्म फैल गया, तिब्बत है, इन सब में भी हमारी संस्कृति का विकास हुआ है। लेकिन जब उनमें सृजन हुआ, यानी उनका जब निर्माण हुआ, तो वहाँ की कुछ क्षेत्रीय विशेषताएं भी उनके अंतर्गत आ गई है। बच्चों जहाँ जो जैसा रहेगा वहाँ वो वैसा ही करेगा। जैसे उत्तर प्रदेश की महिला जब हमारे यहाँ Rajasthan में विवाह करके आती है तो वो कुछ संस्कार उत्तर प्रदेश के लेकर के हमारे यहाँ वहाँ के कुछ पर्व, कुछ त्यौहार, कुछ उनकी मतलब जो शैलियाँ है वो लेकर के Rajasthan में आ जाती है, जो Rajasthan की शैलियों के साथ में मिलजुल जाती है। उसी प्रकार जो भारतीय कलाकृतियाँ हैं वो जब विदेशों में गई तो वहाँ पर वहाँ की जो क्षेत्रीय विशेषताएं उनके अंतर्गत आ गई। गांधार शैली में बनी बुद्ध की प्रतिमा और तिब्बत की शैली में बनी बुद्ध की प्रतिमा में अपनी अपनी क्षेत्रीय पहचान स्पष्ट दिखाई देती है।
गांधार जो कि अफगानिस्तान की तरफ है, और इस गांधार शैली में जो बुद्ध की प्रतिमा बनी है और तिब्बत की शैली में जो बुद्ध की प्रतिमा बनी है, है तो दोनों ही बुद्ध, लेकिन उनकी शैलियां हैं जो दोनों की, दोनों को बुद्ध, दोनों ने बुद्ध की प्रतिमा बनाई है, लेकिन दोनों ने अपनी अपनी क्षेत्रीय पहचान उसके अंतर्गत डाल दी है। अगली आती है बच्चों हमारी संगीत कला। चित्रकला को हमने पढ़ लिया, अब हम देखेंगे संगीत कला। भारत के प्राचीनतम संगीत का वर्णन वैदिक काल में मिलता है। भारत का प्राचीनतम संगीत कहाँ मिलता है? वैदिक काल में। विद्वान लगभग 5000 ईसा वर्ष पूर्व के समय को वैदिक काल मानते हैं। वैदिक काल हम कब का मानते हैं? ईसा पूर्व। 5000 वर्ष ईसा पूर्व को हम वैदिक काल मानते हैं। इसमें, इस समय में दो प्रकार के संगीत का उल्लेख मिलता है, एक मार्गी तथा दूसरा देसी। एक तो मार्गी संगीत था, दूसरा देसी। कब? ईसा से लगभग 5000 साल पहले का जो वैदिक काल था, उस काल में संगीत मिलता है और वो था एक मार्गी और दूसरा वैदिक देसी। मार्गी जो संगीत था वो धार्मिक समारोह से जुड़ा था, नियम और अनुशासनों से बंधा था। देशी लोक से जुड़ा था, जो क्षेत्रीय लोग, जो स्थानीय लोग होते हैं उनसे जुड़ा हुआ था और लोक रुचि के अनुसार ये समूह में गाया जाता था। हमने चित्रकला पढ़ ली, चित्रकला हमें समझ में आ गई। अब हम संगीत कला देख रहे हैं कि संगीत कला, चित्रकला जैसे बहुत प्राचीन थी, आदिकाल से प्रागैतिहासिक काल से चली आ रही है। उसी प्रकार प्रागैतिहासिक काल में चित्र संगीत कला नहीं थी, लेकिन प्रागैतिहासिक काल के बाद में जो वैदिक काल आया, जो कि ईसा से 5000 वर्ष पूर्व था, उस काल में संगीत का वर्णन मिलता है। और उस काल में संगीत दो प्रकार का माना जाता था, पहला था एक मार्गी, दूसरा देसी। जो मार्गी संगीत था वो धार्मिक समारोह से जुड़ा रहता था, नियम और अनुशासन से बंधा हुआ था, जबकि जो देसी संगीत था वो लोक से जुड़ा हुआ था, लोक रुचि के अनुसार यह समूह में गाया जाता था, यानी जो स्थानीय लोग थे वो अपनी रुचि के अनुसार इसको गाया करते थे। सामवेद में गाने के जो निर्देश दिए गए हैं बच्चों, जो सामवेद है, चार वेद हैं हमारे, ये ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। सामवेद में जो गाने के निर्देश दिए गए हैं, सामवेद मंत्रों का वेद है जिसके अंतर्गत केवल गायन के बारे में बताया गया है। उससे यह पता चलता है कि वैदिक महर्षियों के पूजा और मंत्रोच्चार के तरीकों को साम कहते थे। मतलब ये जो सामवेद है, इस वेद के अंतर्गत क्या था, महर्षि जो बड़े-बड़े ऋषि मुनि जो मंत्रोच्चार करते थे गा करके, अपन जैसे गायत्री मंत्र को यदि गाएंगे, अपन ऐसा तो है नहीं गायत्री मंत्र को सीधा सीधा बोल देंगे, थोड़ा सा मतलब उसको लय और सुर की शैली में जब हम गाते हैं, उसी प्रकार जो मतलब महर्षि थे, ऋषि मुनि थे, वो मंत्रों को गाया करते थे। उनके उन गाने वाले मंत्रों को वेद में जब क्या किया, इकट्ठा किया गया, लिखा गया उन वेदों को, तो उसमें क्या है, जो मंत्रोच्चार का इनका तरीका था उसे साम कहा जाता था, इसलिए इस वेद को सामवेद कहा गया। हमारे यहाँ आगे चल के संगीत का जो विकास हुआ उसकी जानकारी बहुत नहीं मिलती है। उसका कारण यह भी है कि हम भारतीय दस्तावेजीकरण नहीं करते थे। दस्तावेजीकरण करना मतलब भारतीय लोगों की क्या आदत थी कि केवल मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी अपने शिष्य को ज्ञान देते थे, गुरु ने अपने मंत्रोच्चार अपने शिष्य को सिखाए, उस शिष्य ने अपने शिष्य को सिखाए, लेकिन उन्होंने उनको कलमबद्ध नहीं किया, यानी दस्तावेजीकरण नहीं किया। इसलिए यह पता नहीं चलता कि संगीत कब से शुरू हुआ और संगीत का विकास कैसे हुआ। अन्य कलाओं की तरह संगीत का वर्णन भी भरत मुनि के नाट्य शास्त्र में ही सबसे प्रमाणिक ढंग से मिलता है। देखो बच्चों, भरत मुनि का जो ये नाट्य शास्त्र है, इसने बहुत कुछ बताया है। इसने केवल संगीत ही नहीं बताया, इसने और बहुत सी कलाओं के बारे में भी बताया है। तो हमारे यहाँ यानी भारत वैदिक काल के बाद में यदि हम संगीत का वर्णन जानना चाहें तो हम भरत मुनि के नाट्य शास्त्र से ही जान सकते हैं, क्योंकि भरत मुनि का जो नाट्य शास्त्र था, जो लिखा गया था, ये प्रमाणिक था, ये सबसे प्रमाणिक है और इसी के अनुसार हम संगीत के विकास को जान सकते हैं। ये आज के शास्त्रीय संगीत से बहुत अलग नहीं था। अगर आपने वीणा पर दक्षिण भारतीय संगीतज्ञ को सुना हो तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आज से हज़ार साल पहले का संगीत कैसा रहा होगा, यह उसके कितना करीब था। देखो बच्चों, भरत मुनि का जो नाट्य शास्त्र है वो आज के शास्त्रीय संगीत से बिल्कुल भी अलग नहीं है। भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है वो केवल नाटकों को या रंगमंच अभिनय को ही नहीं बताता है, इसके साथ ही वो संगीत को बताता है, शास्त्रीय संगीत को भी बताता है। तो शास्त्रीय संगीत से ये बहुत अलग नहीं है। यदि आपने कभी वीणा पर, आप दूरदर्शन पर पहले तो आया करते थे, आजकल के बच्चे तो ये सब नहीं देखते। वीणा पर मतलब एक गायन का या मतलब कलाओं से संबंधित एक प्रोग्राम आया करता था, तो आपने वीणा पर कभी यदि दक्षिण भारतीय संगीत को सुना हो तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आज से हज़ार साल पहले का संगीत कैसा था। आज भी दक्षिण भारत के लोग हैं जो मतलब गायन करते हैं, जो मतलब वाद्य यंत्र बजाते हैं, वो कैसे वाद्य यंत्र बजाते हैं, भरत मुनि के जो भरत मुनि के शास्त्र में जो लिखा हुआ है उसी के अनुसार वो वाद्य यंत्र बजाते हैं। तो आप जान सकते हैं कि आज से हज़ार साल पहले का संगीत कैसा रहा होगा और यह उसके कितना करीब था। भारतीय संगीत सुर, ताल, राग और काल से संबंध है। भारतीय संगीत में क्या क्या होते हैं? सुर होते हैं, ताल होती है, राग होती है और काल से संबंध है। भिन्न भिन्न समय के अनुसार राग भी अलग अलग है, यानी समय के अनुसार राग बदलती चली जाती है। कौन से समय में कौन सी राग गाई गई, तो मतलब राग में भी विकास होता चला जाता है। जैसे ब्रह्म मुहूर्त में भैरव राग गाई जाती है, मेघ राग का संबंध सुबह से, दीपक और श्री राग का संबंध दोपहर से, तो कौशिक और हिंडोल राग रात में गाए जाते हैं। देखो, भारतीय संगीत सुर में, ताल में, राग में और काल से संबंध होती है। काल का मतलब है समय से संबंधित होती है। भारतीय संगीत है जो समय से संबंध है, जैसे भिन्न भिन्न समय के अनुसार राग भी अलग अलग गाई जाती है। जैसे ब्रह्म मुहूर्त यानी सुबह सुबह के समय में भैरव राग, मेघ राग का संबंध, जैसे ब्रह्म मुहूर्त में भैरव राग और मेघ राग का संबंध सुबह से, मेघ राग का किससे है? सुबह से। दीपक और श्री राग का संबंध किससे है? दोपहर से। तो कौशिक और हिंडोल रात में गाए जाते हैं, यानी हर राग का संबंध ब्रह्म मुहूर्त, ब्रह्म मुहूर्त यानी सुबह से बहुत जल्दी, पहले चार बजे के आसपास होता है, और सुबह से दीपक राग और श्री राग का संबंध है, दोपहर से कौशिक और हिंडोल रात में गाए जाते हैं।
अगर आपने भारतीय पारंपरिक वाद्य यंत्रों को ध्यान से सुना और देखा होगा तो आपका ध्यान इस ओर गया होगा कि भारतीय संगीतज्ञ किसी भी वस्तु से संगीत निकाल सकते हैं। आपने देखे अपने पास कितने सारे वाद्य यंत्र जो पुराने वाद्य यंत्र जैसे वीणा है, सितार है, ढोलक है, तबला है, हारमोनियम है, बांसुरी है और एक वो शहनाई है, ये सब चीज़ें क्या है, पुराने वाद्य यंत्र हैं। यदि आपने भारतीय पारंपरिक वाद्य यंत्रों को ध्यान से देखा और सुना होगा तो आपका ध्यान गया होगा कि भारतीय संगीतज्ञ होते हैं वो किसी भी वस्तु से क्या कर सकते हैं, संगीत को निकाल सकते हैं। जैसे वीणा, जल तरंग, रबाब, दो तार, बांसुरी सुनकर आप इस बात को समझ सकते हैं। यानी कोई व्यक्ति बांसुरी बजा रहा है, बांसुरी बजा रहा है, एक व्यक्ति वीणा बजा रहा है और दोनों एक ही गाने को एक ही एक ही गाने को बजा रहे हैं, लेकिन अलग-अलग वाद्य यंत्रों से उसके सुर निकाल देते हैं। इन सब में प्रयोग किए जाने वाली चीज़ें हमारे आसपास के रोज़मर्रा में ही प्रयोग होने वाली है। यानी इन सब चीज़ों में बात, आप इस बात को समझ गए, इन सब में जितनी भी चीज़ें प्रयोग की जाती है वो सब क्या है, हमारे आसपास के रोज़मर्रा में प्रयोग होने वाली चीज़ें हैं। इस अद्भुत विशेषता के कारण यहाँ की कला सबसे अलग है। यह सहजता और प्रकृति से जुड़ाव भारतीय कला की विशेषता रही है। यह अद्भुत विशेषता है कि अलग-अलग वाद्य यंत्रों से एक ही राग निकाली जा सकती है, तो यह कला सबसे अलग है और यह सहजता और प्रकृति से जुड़ाव भारतीय कला की विशेषता रही है। भारतीय कला क्या है? भारतीय कला में सहजता है और प्रकृति से जुड़ाव है। हमारे यहाँ का मुख्य वाद्य वीणा ही थी। पहले हमारा मुख्य वाद्य यंत्र क्या था? वीणा, जो सरस्वती जी के हाथ में होती है, आपने देखी है, वो वीणा थी। क्या आपने कभी सोचा है हमारी पुरानी फिल्मों में गायक गायिका नाक से क्यों गाते थे? आप मतलब 1925 के बाद की जो फिल्में देखो, उसके जो गीत आप सुनो, उसमें आप देखोगे आजकल तो क्या गले से गाया जाता है, किससे गले से? उस समय के जो गायक गायिका थे नाक से गाते थे। क्यों गाते थे? आज से 2000 साल पहले भी गायक नाक से गाना पसंद करते थे। इसका उल्लेख भारत के नाट्य, भरत के नाट्य शास्त्र में मिलता है। क्यों? क्योंकि हमारे वाद्य यंत्र जो थे ना, उनके अंदर से जो ध्वनि निकलती थी वो भी एक पैनी ध्वनि निकलती थी। जिस तरह नाक के अंदर एक गुंजन का स्वर निकलता है, उसी तरह हमारे जो ये वाद्य यंत्र वीणा जैसे वाद्य यंत्र थे, इनसे गुंजन का स्वर निकलता है। तो पहले के गायक नाक से गाना पसंद करते थे, इसका उल्लेख भरत के नाट्य शास्त्र में पाया जाता है। संभवत है ये मुख्य वाद वीणा के सुरों तक पहुंचने की कोशिश का प्रभाव था। यानी वीणा, आपने वीणा सुनी है, वीणा के तार जब हम बजाते हैं, टंकार की ध्वनि जो निकलती है वो जैसे कोई नाक से गाने पर मतलब एक गुंजन की जो ध्वनि निकलती है, तो उस ध्वनि को अपनी आवाज़ के साथ मिलाने के लिए पहले की गायक नाक से गाते थे। ध्यान देने की बात है, यह उत्सव और उल्लास भरा संगीत भी धीरे धीरे नियमों में बदा। यानी पहले के लोग मुक्त भाव से गाते थे, मुक्त छंद गाया करते थे नाक से, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, यह उत्सव और उल्लास से भरा संगीत भी किसमें बंध गया, नियमों में बंद करके जो लोक संगीत था वो क्या हो गया, शास्त्रीय संगीत हो गया। और इसका भी एक शास्त्र लिखा गया और बाद में चलकर एक शास्त्रीय परंपरा शुरू हो गई। पहले लोग मुक्त रूप से गाया करते थे, स्वच्छंद गाया करते थे, लेकिन बाद में ये शास्त्र के रूप में लिखा गया संगीत और एक शास्त्रीय परंपरा हमारे यहाँ शुरू हो गई।
संगीत भी लोक से जुड़ा था, इसमें संस्कार गीत और ऋतु गीत खूब मिलते थे। संस्कार गीत जिसमें विभिन्न प्रकार के संस्कार के समय जो गीत गाए जाते हैं, आज भी आपने देखा है शादियों के समय पहले गणेश जी का गायन गाया जाता है, फिर जो दूल्हा दुल्हन से संबंधित जिसको हम बन्ना बन्नी गीत कहते हैं वो गाए जाते हैं। तो संस्कार गीत जैसे मुंडन होता है तो मुंडन से संबंधित गीत, या कोई बच्चा होता है तो बच्चे की जन्म के संबंधित गीत, इस तरीके के गीत गाए जाते हैं। तो विभिन्न संस्कारों के समय गाए जाने वाले गीत, ऋतु गीत विभिन्न ऋतुओं के समय पर गाए जाने वाले गीत, यानी जब ऋतुएं बदलती है, ग्रीष्म ऋतु का गीत, सर्दी ऋतु का गीत, शिशिर ऋतु का गीत। तो हमारे यहाँ क्या है, हमारा संगीत लोक से जुड़ा था, इसमें संस्कार गीत और ऋतु गीत भी खूब मिलते हैं। आपने गिरजा देवी की आवाज़ में मिर्जापुर की कजरी जरूर सुनी होगी। गिरजा देवी थी, ये कजरी गाया करती थी और मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर की रहने वाली थी। बच्चे के जन्म पर उत्तर प्रदेश का सोहर और विवाह के गीत सुने होंगे। मतलब बच्चे का जन्म होता है जब अलग तरीके के गीत गाए जाते हैं, और उत्तर प्रदेश का सोहर और विवाह के गीत आपने सुने होंगे। मतलब कोई बच्चे जो उत्तर प्रदेश की तरफ के होंगे उनके उन्होंने अपनी तरह, मतलब साइड के विवाह के गीत सुने होंगे, Rajasthan वालों ने अपनी साइड के सुने होंगे। हर एक वस्तु का स्वागत गीतों से किया जाता है। हमारे यहाँ भारतीय परंपरा है, जब भी कोई त्यौहार फंक्शन, आजकल लोग क्या करते हैं, आजकल ग्रामीण परिवेश में तो आज भी गीत गाए जाते हैं, आजकल लोग डीजे बजाते हैं, म्यूजिक बजाते हैं बजाते हैं, लेकिन करते संगीत से हैं। हर चीज़ का आह्वान किससे करते हैं, संगीत से करते हैं। देखो, हर एक वस्तु का स्वागत गीतों से किया जाता है। बंगाल में वर्षा मंगल, बसंत उत्सव, ग्रीष्म उत्सव गीतों के बिना कहाँ संभव है। बंगाल में क्या बारिश आती है, वर्षा मंगल मनाते हैं। बसंत ऋतु में बसंत उत्सव और ग्रीष्म ऋतु में गीत, ग्रीष्म उत्सव गीतों के बिना कहाँ संभव है, यानी बिना गीतों के ये भी संभव नहीं है। मध्यकाल तक आते आते अन्य कलाओं की तरह संगीत भी व्यावसायिक हुआ। मध्यकाल आ गया, 1100 के बाद का जो समय आया तो अन्य कलाओं की तरह जो संगीत है वो भी व्यावसायिक हो गया। और भारत का सबसे अच्छा समय वही था जब संगीत मनुष्य के जीवन का जरूरी अंग था। ऐसी कई कहावतें भी मिलती है। मतलब सबसे अच्छा समय कौन सा था, जब संगीत मनुष्य के जीवन का जरूरी अंग था। और ऐसी कई कहावतें भी मिलती है। संगीत से हमारे जीवन में नया संचार होता है, नई ऊर्जा मिलती है। आप देखो, जब हम किसी गीत, मधुर गीत को सुनते हैं तो एकदम उस गीत के अंदर हम खो जाते हैं। तो क्या है, जो संगीत है वो मनुष्य के अंदर एक नई ऊर्जा का संचार करता है। अब देखते हैं हम नृत्य कला। भारतीय संगीत की तरह नृत्य में भी कम बदलाव आए हैं। मतलब भारतीय संगीत के जैसे नाट्यशास्त्र में भरत मुनि ने जो शास्त्रीय संगीत को बांध दिया है, उसी तरह नृत्य कला में भी कम बदलाव आए हैं। पहले के नर्तक और आज के नर्तक भी भारतीय नृत्य कला के नियमों का पालन करते हैं। जो लोग वास्तव में बिल्कुल सही नृत्य करते हैं, जैसे कथक नृत्य है, भरतनाट्यम नृत्य है, कथकली नृत्य है, मणिपुरी नृत्य है, ओडिसी नृत्य, ये बिल्कुल क्या है, नियमों में बंधे हुए नृत्य हैं, जिसका आधार है अभिनय। ये क्या है, अभिनय के आधार पर नृत्य होते हैं। ये जितने नृत्य मैंने आपको बताया, ये आप इनकी मुख मुद्राएं देखा करो। जो व्यक्ति भरतनाट्यम कर रहा है, कथकली कर रहा है, उनकी मुख की जो मुद्राएं होती है वो एक अभिनय के रूप में होती है। अभिनय यानी कि जिसको हम कह सकते हैं नाटक करना, यानी तरह तरह के चेहरे बनाना, इसका भी मूल शास्त्र भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है। यानी कि इसका जो मूल शास्त्र है नृत्य का, वो भी भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है। नाट्य शास्त्र में नृत्य और नृत्य दो शब्द मिलते हैं। भरत मुनि के नाट्य शास्त्र में नृत्य और नृत्य, ये री री की मात्रा ई में आ जाती है और ये यह नृत्य और नृत्य दो शब्द मिलते हैं। ये दोनों अभिनय के ही अलग अलग रूप हैं। नृत्य यानी अभिनय, यानी ये नृत्य के अंदर जिसको अपन क्या कह सकते हैं, आप इंग्लिश में जिसको डांस कहते हो, या आप एक शब्द सुन लो नाचना, नृत्य करना, नाचना, इसके अंतर्गत ये दो शब्द आए हैं, नृत्य और नृत्य। यानी कि जब हम कोई व्यक्ति नाच रहा है तो वो दो तरीके के भाव, यहाँ तो ये कर रहा है नाचने के साथ साथ में अभिनय, और ये कर रहा है जो बिल्कुल अपने शरीर के अंगों को हिलाना डुलाना, जिसको हम नृत्य कहते हैं। और जो अभिनय कर रहा है मुख के द्वारा वो कहलाता है नृत्य। क्या कहलाता है? न, तय और यह के ऊपर र की मात्रा। यानी कि डांस के अंदर, नृत्य के अंदर दो शब्द मिलते हैं, दोनों अभिनय के अलग अलग रूप है, नृत्य यानी अभिनय। और इसमें शब्द और भाव भंगिमा महत्वपूर्ण है, और नृत्य में भाव और भंगिमा महत्वपूर्ण है। इसमें शब्द और भंगिमा महत्वपूर्ण है, किसमें? इसमें, इसमें तो ये दोनों चीजें हैं, और नृत्य में भाव और भंगिमा दोनों महत्वपूर्ण है। तो आपको समझ में आ गया, नृत्य दो शब्दों से मिलके बना है, जिसके अंदर पहले वाले में नृत्य में शब्द और भंगिमा है, दूसरे नृत्य में है जो भाव और भंगिमा दोनों महत्वपूर्ण है। यानी कि नाचते नाचते, नृत्य करते करते चेहरे के भावों को बनाना, चेहरे पे तरह तरह के भाव बनाना, वो कहलाता है नृत्य। भारत, भारत लोक नृत्यों से समृद्ध रहा है। हर राज्य के अलग अलग समुदाय की अपनी अपनी नृत्य कलाएं रही है जो हमारे रोजमर्रा के जीवन से जुड़ी हुई है। जीवन में जितने अनुष्ठान हैं उन सब में नृत्य कलाओं का भी संबंध है। हम कोई भी पर्व त्योहार उत्सव तीज मनाते हैं तो सब में नृत्य का संबंध आता है। विवाह शादी उत्सव सब में नृत्य आते हैं। अलग अलग समुदाय की अपनी अपनी नृत्य कलाएं, अलग अलग राज्य के अपने अपने लोक, अपने अपने स्थानीय नृत्य भी पाए जाते हैं। खेती से जुड़े समुदाय के जीवन में ऋतुओं का बदलना, फसलों की बुआई या कटाई सभी महत्वपूर्ण घटनाएं। अब देखो, खेती से संबंधित जब बुआई होती है, कटाई होती है, जो कुछ भी होती है, उसमें अलग अलग तरीके की क्या होता है, ऋतुएं जब बदलती है तो क्या होता है, अलग अलग तरीके का नृत्य होता है, अलग अलग तरीके का संगीत होता है। ऋतुओं का बदलना उनके पाँवों को चंचल कर देता है। जब ऋतुएं बदलती है तो ये खेतियारी मजदूर जो होते हैं इनके पाँवों को वो चंचल कर देती है। वर्षा होती है तो उनके पाँव थिरक उठते हैं, यानी वो नाचना प्रारंभ कर देते हैं, उत्सव मनाते हैं। आपने देखा है फसल कटती है तो देखो बैसाखी मनाई जाती है, असम में बिहू मनाया जाता है। इसके अलावा हमारे यहाँ मकर संक्रांति पे भी शायद कोई फसल बोई जाती है या काटी जाती है, कुछ भी होता है तो हमारे पूरे भारत में केवल एक मकर संक्रांति के त्यौहार को कई तरीके से मनाया जाता है। कहीं उसको पोंगल कहा जाता है, कहीं उसको ओणम कहा जाता है, कहीं उसको मकर संक्रांति कहा जाता है, कहीं उसको खाली संक्रांति कहा जाता है। तो मतलब एक ही त्यौहार को अलग अलग तरीके से हमारे पूरे भारत देश में मनाया जाता है। तो जब बारिश होती है तो क्या होता है, जो खेतीहरी किसान होते हैं, उनके पांव थिरक उठते हैं। भारत के हर राज्य में यही भाव मिलते हैं। कश्मीर से दार्जिलिंग तक समूचे हिमालय क्षेत्र में एक और शस्त्रों और युद्धों को नृत्य कला और शालीनता से प्रस्तुत करते हैं। कश्मीर से दार्जिलिंग तक, कश्मीर ऊपर है और दार्जिलिंग भी ऊपर है। कश्मीर यहाँ भारत में ऊपर की तरफ है और यहीं भारत में ऊपर की तरफ यहाँ पर दार्जिलिंग है। तो कश्मीर से लेकर दार्जिलिंग तक समूचे हिमालय क्षेत्र में, जो भारत का ऊपर का हिमालय क्षेत्र है, उस पूरे हिमालय क्षेत्र में एक और शस्त्रों और युद्धों को नृत्य कला के माध्यम से, यानी युद्ध करते नहीं है, केवल ढाल तलवार हाथ में लेकर के इस तरीके का शस्त्रों को हाथ में लेकर के क्या करते हैं, युद्ध कला दिखाते हुए नृत्य करते हैं, बहुत ही शालीनता से उसे प्रस्तुत करते हैं। तो दूसरी ओर गेहूं की फसल बोने का भी एक उत्सव मना देते हैं, यानी फसल बो रहे हैं गेहूं की तो उसको भी एक उत्सव के रूप में मानते हैं। सभी लोक नृत्यों में एक गोलाई में नर्तक हाथ में हाथ मिलाए तरह तरह के करतब दिखाते हैं। यानी जगह जगह हर राज्य में क्या करते हैं, मान लो गेहूं की फसल बो रही है तो गोलाई में जो नर्तक होते हैं वो हाथ में हाथ लिए हुए क्या करते हैं, तरह तरह के करतब दिखाते हैं। पंजाब की महिलाएं गिद्दा करती हैं, पंजाब में पुरुष भंगड़ा करते हैं और महिलाएं गिद्दा करती है। राजस्थानी महिलाएं ओढ़नी से अपने चेहरे को ढक करके घूमर करती है। पता है ना, राजस्थानी महिलाएं गोल घेरे में घूमर करती हैं। गुजरात में डांडियों के सहारे स्त्रियां गरबा करती है, ये भी एक गोल घेरे में डांडिया लेकर के डांडिया नृत्य करते हैं, इसे गरबा कहते हैं। और पुरुष भी डांडिया रास करते हैं, जो कि गरबा का ही एक और ऊर्जा भरा रूप है। बच्चों आजकल तो ये जो डांडिया नृत्य है ये नवरात्रों में पूरे देश में किया जाता है। महाराष्ट्र के मछली पालन से जुड़े समुदाय हाथ में हाथ डालकर एक दूसरे के कंधों पर चढ़कर पिरामिड सा बना लेते हैं। यानी हर राज्य हर राज्य अपने उत्सव पर तरह तरह के लोक नृत्य प्रस्तुत करते हैं। महाराष्ट्र का लावणी नृत्य अपनी अद्भुत ऐन्द्रिक आकर्षण के लिए प्रसिद्ध है। इंद्रिय मतलब इंद्रियों का। आपने कभी महाराष्ट्र का लावणी नृत्य देखा है? महाराष्ट्र का जो लावणी नृत्य है वो इंद्रियों के आकर्षण के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। मैसूर में, मैसूर कहाँ है? मैसूर दक्षिण भारत में है। मैसूर में डोडवा कबीले के लोग बालाकल नृत्य करते हैं। मैसूर में क्या है, डोडवा कबीला है, वहाँ के लोग बालाकल नृत्य करते हैं। इसमें रंगीन वेशभूषा के साथ हाथ में तलवारें होती है। और केरल के कुरुवांजी नृत्य को भरतनाट्यम का प्रेरणा स्रोत माना जाता है। यानी भरतनाट्यम बहुत मतलब प्रसिद्ध नृत्य है, लेकिन इसकी प्रेरणा क्या है? केरल का कुरुवांजी नृत्य। गुजरात का टिप्पणी नृत्य भी समूह के साथ होता है। गुजरात में एक टिप्पणी नृत्य होता है, वो भी समूह के साथ में होता है। यह फसल की कटाई के बाद खलिहान में किया जाता है। फसल काटने के बाद में खलिहान में लोग हाथ में हाथ डाल करके इस नृत्य को करते हैं। लोक नृत्य में भी निकोबारी अंडमान निकोबार से जुड़ा है। देखो बच्चों, अंडमान निकोबार आपने देखा है, भारत के कौन सी तरफ में है? ईस्ट की तरफ में, नीचे की तरफ है अंडमान निकोबार। तो वहाँ पर क्या है, वहाँ के जो लोग हैं वो क्या करते हैं, निकोबारी, निकोबारी अंडमान निकोबार से जुड़ा है एक लोक नृत्य। और अरुणाचल प्रदेश में निशी, अरुणाचल प्रदेश में जो नृत्य होता है उसे निशी, असम का बिहू, आंध्र प्रदेश का कोलम, तो वहीं पंथी और राउत छत्तीसगढ़ तथा झारखंड के लोक नृत्य हैं। ये सारे लोक नृत्यों के नाम हैं। जैसे राजस्थानी का Rajasthan का घूमर है, पंजाब का गिद्दा है, गुजरात का गरबा है, ओडिशा का ओडिसी है। उसी प्रकार निकोबारी अंडमान निकोबार से जुड़ा है निकोबारी नृत्य है जो अरुणाचल प्रदेश में निशी है, असम का बिहू है, आंध्र प्रदेश का कोलम, तो वहीं पंथी और राउत दोनों छत्तीसगढ़ और झारखंड के लोक नृत्य है। गुजरात का गरबा और राष्ट्रीय पणी, हिमाचल का नागमेण और किन्नौरी, बंगाल, उड़ीसा, झारखंड का छाऊ उल्लेखनीय नृत्य हैं। इन सब नृत्यों के नाम है, ये स्थानीय नृत्य हैं। अलग अलग राज्यों के नृत्य भिन्न भिन्न नामों से जाने जाते हैं, पर इनमें समानता है। मतलब इन नृत्यों में केवल ये है, इनके नाम अलग अलग हैं। फसल बोने पर ही नृत्य किए जाते हैं और फसल कटने पर भी नृत्य किए जाते हैं। और बच्चों, इन नृत्यों का क्या है, ये सामूहिक नृत्य है और अधिकतर नृत्य गोलाकार मतलब गोले में किए जाते हैं। लेकिन महाराष्ट्र में जो नृत्य होता है वो पिरामिड, मछली पालन के समय जो नृत्य किया जाता है वो पिरामिड बना करके किया जाता है। ये सभी नृत्य समूह में होते हैं और सभी का संबंध प्रकृति और जीवन से है। देखो, सारे नृत्य समूह में लोग करते हैं और प्रकृति और जीवन से इनका संबंध है। यानी फसल का बोना, फसल का कटना सब प्रकृति से संबंधित है और सभी जीवन से भी संबंधित है। सभी में स्त्री पुरुष एक साथ मिलकर नाचते हैं। राज्य की सीमाएं भला कला को कैसे बांध देती है, बांध सकती है। राज्य की सीमाएं होती है जो कभी कला को बांध नहीं सकती है। ये ध्यान देने की बात है कि नृत्यों का संबंध विभिन्न धार्मिक अनुष्ठानों पर भी, यह किसी एक धर्म में नहीं बल्कि लगभग सभी धर्मों में दिखाई पड़ता है। मतलब जो ये फसलों से जो संबंधित हमारे नृत्य हैं, यानी ये जीवन और प्रकृति से संबंधित नृत्य होते हैं। इसके अलावा जितने भी धार्मिक उत्सव होते हैं, जितने भी पर्व होते हैं, उन पर्व में भी, उन धर्मों में भी सब जगह, मतलब चाहे धर्म अलग अलग होंगे, चाहे कितने ही धार्मिक अनुष्ठान हो, लेकिन वो नृत्य है जो सभी धर्मों के लोग करते हैं, चाहे वो अलग अलग तरीके से करें। भारतीय लोग इस तरह थिरकता हुआ कब शास्त्र और नियमों में बंधा, यह तो ठीक से नहीं कहा जा सकता, पर इसका भी आधार भरत मुनि का नाट्यशास्त्र है। यानी लोक कलाएं हैं जो लोग अपने अपने स्थानों पर जो थिरकते हुए हैं, ये पता नहीं कब शास्त्र और नियमों में ये बंध गए हैं, ये ठीक ठीक तो नहीं कहा जा सकता। इसका आधार भी भरत मुनि का नाट्यशास्त्र है, यानी संगीत का आधार भी भरत मुनि का नाट्यशास्त्र है और नृत्य का आधार भी भरत मुनि का नाट्यशास्त्र है। विद्वानों का मानना है कि लोक नृत्य से ही शास्त्रीय नृत्य विकसित हुआ है। देखो बच्चों, इसको ध्यान से सुनो। जिस प्रकार लोक गायक से, यानी जो लोक गायन था उससे ही शास्त्रीय गायन निकला, उसी प्रकार लोक नृत्य से ही शास्त्रीय नृत्य, जैसे हमने अभी एक केरल का एक नृत्य कंजूकरी देखा, उसी से ही भरतनाट्यम निकला है, उसी प्रकार लोक नृत्य से ही शास्त्रीय नृत्य विकसित हुआ है। भारतीय नृत्य को देखकर कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि यह सिर्फ हाथ और पैर की गति से जुड़ा हुआ है। भारत के लोग क्या करते हैं, हाथ और पैर को या कमर को मटकाते हैं, करते हैं ना, तो लोग ये कहते हैं नहीं नहीं, भारत के जो लोग होते हैं वो हाथ और पैर की गति, हाथ और पैर को चला करके नृत्य करते हैं। लेकिन अगली बार आप ध्यान से देखिएगा, भारतीय नृत्य में सभी अंगों की गति लय बहुत महत्वपूर्ण है। आपने देखा नृत्य के अंदर अभी अपन ने पढ़ा ये भी पाया जाता है।
जो शब्द और भाव भंगिमा दोनों तीनों को प्रकट करता है, यानी अभिनय भी करता है, चेहरे के भाव से प्रकट करता है कि वो किस तरीके का नृत्य कर रहा है। आपने देखा कथक कभी देखा हो, हेमा मालिनी का कभी कथक देखना, वो जब नृत्य करती है, वो सबसे बहुत अच्छी फ़ेमस नृत्यांगना है, किस लिए? उसके लिए, कथक के लिए। तो उसके जो चेहरे के भाव हैं वो बिल्कुल राधा और कृष्ण के चेहरे के भाव की तरह दिखाई देते हैं। जिस चीज़ को वो प्रस्तुत करना चाहती है उस चीज़ को वो नृत्य के रूप में प्रस्तुत कर देती है। तो जो भारतीय नृत्य है उसमें अंगों की गति और लय महत्वपूर्ण है। भारतीय नृत्यकों को आंखें, भौहें या फिर नासिका के माध्यम से सुखी, खुशी, दुख, क्रोध और विवास आदि भावों को अभिव्यक्त करने में महारत हासिल है। मैंने आपको अभी बताया चेहरे की भाव भंगिमा से, आंख से, भौं से और नासिका के माध्यम से वो खुशी, दुख, क्रोध और विभस आदि भावों को अभिव्यक्त करने में महारत हासिल है। यानी केवल भारत का जो नृत्य है, भारत हिंदुस्तानी जो नृत्य है, वो हाथ और पैर की गति से जुड़े हुए नहीं है केवल, बल्कि वो क्या है, चेहरे की भाव भंगिमाओं से भी जुड़े हुए हैं। इन्हीं भाव भंगिमाओं के जरिए महाभारत और रामायण जैसी कथाओं तक को कह देने की परंपरा नृत्य कला में मिलती है। आपने देखा है कई बार टीवी पे प्रोग्राम आते हैं जिनमें उसको पता नहीं उसका एक लंबा लंबा नाम होता है कोई तरीके का, जिसको रास कहते हैं, जैसे रामायण रास है और रासलीला टाइप जो होती है, इनमें क्या होता है, इस तरीके के में जो नृत्य होते हैं पूरी उस पूरा नृत्य रामायण को कहा जाता है, एक पूरा नृत्य महाभारत की कहानी कहा जाता है। तो उस तरीके की भाव भंगिमाओं के माध्यम से महाभारत और रामायण जैसी कथाओं को कह देने की परंपरा भी हमारी आज की नृत्य कला में पाई जाती है। भारतीय नृत्य का सबसे आकर्षक रूप है हाथों की विभिन्न मुद्राएं। आपने देखा है ऐसे ऐसे करके हाथों की विभिन्न मुद्राएं बनाती हैं। बांसुरी बनाना, बांसुरी बनाना बिल्कुल हाथ की मुद्राओं से बनता है और तरह तरह की हाथों की मुद्राओं से क्या करते हैं नृत्यक है जो अपने नृत्य को प्रस्तुत करते हैं और इनके माध्यम से मनुष्य के भावों से लेकर जानवर के भावों तक को भी दिखाया जाता है। यानी इस तरीके के भाव प्रकट करते हैं हाथों से, हाथ की मुद्राओं से, हाथ की मुद्राओं से बिल्कुल जानवरों के भाव भी प्रकट कर देते हैं। मुख की भाव भंगिमाओं से भी वो अलग-अलग तरीके की मुद्राएं प्रस्तुत करते हैं। मुद्राओं का मतलब होता है बच्चों आकृतियां। इन शास्त्रीय नृत्यों में मुख्य रूप से केरल का कथकली, मोहिनीअट्टम, उत्तर प्रदेश का कथक, आंध्र प्रदेश का कुचिपुड़ी, उड़ीसा का ओडिसी, मणिपुर का मणिपुरी, कर्नाटक और तमिलनाडु का भरतनाट्यम मौजूद है। शास्त्रीय नृत्यों में मुख्य से कौन कौन से नृत्य, लोक नृत्य तो जो अपन करते हैं, इसके अलावा जो आजकल फिल्मी नृत्य भी चलते हैं तरह तरह के, पर जो मुख्य शास्त्रीय नृत्य है उनमें देखो केरल का कथकली, मोहिनीअट्टम, उत्तर प्रदेश का कथक, आंध्र प्रदेश का, यानी केरल के ये दो हैं कथकली और मोहिनीअट्टम, उत्तर प्रदेश का कथक, आंध्र प्रदेश का कुचिपुड़ी, उड़ीसा का ओडिसी, मणिपुर का मणिपुरी, कर्नाटक और तमिलनाडु का भरतनाट्यम बहुत प्रसिद्ध है। ये सारे क्या हैं, शास्त्रीय नृत्य हैं।
असम के सत्रिय को भी शास्त्रीय नृत्यों में शामिल किया गया है। असम में वैसे तो बिहू के अवसर पर जो आ, उनका जो नृत्य किया जाता है, लेकिन वहाँ पर एक सत्रिय नाम का भी नृत्य होता है जिसे शास्त्रीय नृत्य में शामिल किया गया है। इन स, इन सभी का संबंध किसी न किसी राज्य और उनकी परंपराओं से है। यानी जितने भी ये नृत्य हमने आज देखे, इन सब का संबंध अपने अपने राज्य और अपनी अपनी परंपराओं से है। चूँकि इस नृत्य को सीखने के लिए बहुत साधना की जरूरत थी, इसलिए ज़्यादातर व्यावसायिक लोग इसे ही सीख पाते हैं जो इसका व्यवसाय करते हैं। यानी जैसे मैंने सीखा और हमने फिर किसी आगे औरों को सिखाया। तो ये नृत्य क्या है, थोड़े से बहुत मतलब इनमें साधना की बहुत अधिक आवश्यकता पड़ती है, बहुत ध्यान देकर सीखने की चीज़ें हैं, इसलिए ये नृत्य आजकल व्यावसायिक नृत्य हो गए हैं। ये संदर्भ भी आता है कि बाद में चलकर महलों में राजकुमारी और राजकुमार भी नृत्य करते थे। सुना जाता है कि मतलब महलों में राजकुमार और राजकुमारी भी नृत्य सीखते थे, पर सार्वजनिक रूप से नहीं, लेकिन वो सबके सामने आकर के सार्वजनिक रूप से नृत्य नहीं करते थे। शास्त्रीय नृत्यों के स्वरूप में बहुत परिवर्तन हुआ है। वर्तमान समय में इन्हें देखकर दो तीन सौ साल प्राचीन नृत्य कला से भी इन्हें पूरी तरह नहीं जोड़ा जा सकता। देखो बच्चों, धीरे धीरे चीज़ें विकसित तो होती है। आज का जो नृत्य है वो एकदम प्राचीन नृत्य नहीं है। शास्त्रीय नृत्य स्वरूप में भी बहुत मतलब परिवर्तन आ गया है। और वर्तमान समय में भी यदि हम आज के समय के नृत्य को देखते हैं तो दो तीन सौ साल प्राचीन नृत्य कला से इन्हें पूरी तरह नहीं जोड़ा जा सकता। यानी दो सौ तीन सौ साल पहले जो नृत्य हुआ करते थे वो अलग तरीके थे कुछ, अब उनमें कुछ कलाएं और विकसित हो गई है। भारतीय कलाएं लोक से शास्त्रीय रूप तक अचानक नहीं पहुंची, वर्षों इनके बीच संवाद होता रहा है। यानी भारतीय कलाएं, चित्रकला, संगीत कला, गायन कला, नृत्य कला, ये सब शास्त्रीय रूप तक मतलब अचानक नहीं पहुंची, ये लोक से निकल करके अचानक शास्त्रीय रूप तक नहीं पहुंची, वर्षों तक इनके बीच संवाद चलता रहा। कैसे कैसे लोक कलाएं परिमार्जित होती गई और आविष् आविष्कृत होती गई, यानी कि वो बहुत तकनीकी रूप से बहुत शुद्ध होती गई और तब जाकर वो शास्त्रीय रूप तक पहुंच पाई। आज के मंचों या फिल्मों में जो संगीत या नृत्य मिलता है उनमें दोनों का मिला जुला रूप अधिक दिखाई पड़ता है। आज के मंच या फिल्मों में जो संगीत या नृत्य मिलता है उसमें लोक प्लस शास्त्रीय दोनों का मिला जुला रूप दिखाई पड़ता है। हमारा ध्यान इस पर जाना जरूर जाना चाहिए। हर एक राज्य में सभी कलाओं के बीच एक अंतर संबंध दिखेगा। हर एक राज्य में, हमारे भारत में जितने भी राज्य हैं उन सब की कलाओं के बीच में एक अंतर संबंध अवश्य दिखेगा। उत्तर भारत में बांस नृत्य, बांस क्राफ्ट कला या फिर बांस के वाद्य यंत्र इसके उदाहरण है। यानी उत्तर भारत में क्या है, बांस नृत्य, बांस क्राफ्ट कला या बांस के जो वाद्य यंत्र जो बनते हैं, बांस की बांसुरी, बांस एक पौधा होता है उसकी बांसुरी बनती है, उसके वाद्य यंत्र भी बनते हैं, ये उसके उदाहरण हैं। ध्यान देने की बात यह भी है कि सभी कलाएं धीरे धीरे समूह से व्यक्ति कला का रूप धारण करती गई। देखो पहले जितने भी जितनी भी कलाएं थी सब समूह में हुआ करती थी, चाहे नृत्य कला हो, चाहे चित्रकला हो, चाहे गायन कला हो। लेकिन धीरे धीरे ये व्यक्ति कला का यानी व्यक्तिगत रूप धारण करती हुई चली गई।
इसका कारण निश्चित रूप से व्यवसाय भी रहा है, मतलब कि कला का व्यवसाय होने लगा है। सभी लोक नृत्यों में साथ साथ एक ताल में पैरों का उठना, हाथों का एक दूसरे से जुड़ना अपने आप में भारत की अद्भुत सहचार्य और प्रेम भावना का संकेत है। देखो बच्चों, लोक नृत्यों में क्या है, सभी लोग एक साथ नृत्य करते हैं, एक साथ पैर उठाते हैं, एक से जुड़ते हैं और अपने अद्भुत सहचार्य को यानी अद्भुत अंतर संबंधों को वो प्रकट करते हैं, प्रेम भावना को प्रकट करने का संकेत है। क्या ये अनायास रूप से ही कलाओं में आया होगा? क्या ये अपने आप ही कलाओं के अंदर आ गया होगा? समूचा मानव जीवन, समूची प्रकृति क्या अनायास ही कला का विषय बने होंगे? क्या अपने आप ही ये सब कला का विषय बन गए? समूची प्रकृति है, प्रकृति से संबंधित जितने भी मतलब जितनी भी कलाएं क्या ये अपने आप ही बन गए? देखो, इनका संबंध भारत की प्रेम भावना के साथ साथ भारतीय संस्कृति में निहित वसुधैव कुटुंबकम की भावना से अवश्य होगा। कोई भी चीज़ अपने आप अनायास नहीं होती। लोगों के मन मन के अंदर की जो प्रेम भावना है, उस प्रेम भावना ने इन सारी कलाओं को जोड़ा होगा। क्या क्या होगा, इन सब कलाओं को, कलाओं से लोगों को भी जोड़ा होगा। आपस में एक साथ जुड़ करके एक साथ नृत्य करने का जो आनंद है, जो प्रेम भावना के साथ नृत्य करने का जो आनंद है, वो व्यक्तिगत रूप से नहीं है। एक साथ चित्रकला करने का, एक साथ गायन करने का जो आनंद है वो व्यक्तिगत रूप से नहीं है। इसलिए इनका संबंध भारत की प्रेम भावनाओं के साथ साथ भारतीय संस्कृति में निहित वसुधैव कुटुंबकम की भावना से अवश्य रहा होगा, यानी समस्त पृथ्वी एक परिवार है। यही कारण है कि यहाँ की कलाओं के मुरीद आज पूरा विश्व है। यही कारण है हमारे भारत की जितनी भी कले कलाएं हैं वो सब वसुधैव कुटुंबकम की कलाएं हैं। यही कारण है कि आज पूरा विश्व भारत की इन कलाओं को मानने वाला है, यानी इन कलाओं का, भारतीय कलाओं का सम्मान करने वाला है। तो देखो बच्चों, आज हमने यहाँ भारतीय कलाओं के बारे में पढ़ा, उसमें हमने चित्रकला, संगीत कला और नृत्य कला के बारे में जाना कि किस तरह ये कलाएं कहाँ से उत्पन्न हुई और कैसे इनकी उत्पत्ति हुई, कैसे इनका विकास हुआ और विकास होते होते कैसे ये व्यावसायिक रूप तक पहुँची। आप इन्हें पुनः पढ़िए और पढ़, पढ़ करके समझने का प्रयास कीजिए। धन्यवाद।